पानी आ रहा है नमस्कार देवी और सजनो सतीस के सफर में आपका स्वागत है मैं हूँ आपका दोस्तीस अभी मैं जिस जगह पर खाणा हूँ वो धनकीनेश्वर है यहां पास में धनकीनेश्वर काली मंदिर है यहां से लंच लेकर मैं बेलूर मढ़ जाओंगा जो कि ठीक स तो यह कुछ है लंच का टीकट यहां से आप टिकट पा सकते हैं टिकट बहुत ही सस्ता है और तीन साल तक के बच्चों के लिए कोई टिकट नहीं है यह सामने हमारा रापदेज बहुत खुबसुरत है कि वे बाई यह हो गई हमारे एंट्रे यह कुछ नजारा है होगली नदी का और काफी खुबसुरत यह नजारा है तो आईए अब चलते हैं अपने लंच इस्टेशन की तरफ अगर यह माइने में कहा यह तो कोलकाता यहां पर हर चीज का मज़ा मिल जाएगा और यह कुछ नजारा है हमारे पीछे का बहुत ही खुबसुरत हैं और चलते हैं अपने लंच की तरफ हमारा लंच आ चुका है वह सामने जो आ रहा है फेरि वह ही है मारा वह मको लेकर जाएगा बेलूर मट और आप यह देखते हैं यह दक्शिनेश्वर काली माता का मंदिर है और यह जितना भी आप पूरा एरिया देख रहे हैं वह सभी द्रक्षिनेश्वर काली मंदिर का ही है बहुत ही खुबशुरत नजारा यहां से लग रहा है अद्बुत हमारा लंच अब लगवग आ चुका है और यह कुछ नजारा है यहां का यह रही हमारी फेरी जिससे हमें जाना है चलिए अब चलते हैं अपने लंच की तरफ फेरी की तरफ और यह कुछ सीन है यहां से तो यह हमाद चुके अपने लंच पर और यहां पर घंटी बज गई यह कुछ है यहां पर सिटिंग अरेजमेंट और हमारा लंच स्टार्ट हो गया जाने के लिए वी आर नाव मुविंग अवे फ्राम और बैंक को कुलकता जब भी आपाई एक बार जरू इसको ट्राइब करिए यह कुछ नाजारा है मेरे पीछे का आई लाइक कुलकता बेरी मच और कुलकता रियली में सिटी अफ जोई है यहां पर मजा ही है मलम मजा है यहां की जो भासा है और जो सब कुछ यहां पर मुझे बहुत अच्छा रखता है और यही कुछ ना जा रहा है इंजॉइ सामने से देखने में लग रहा है बहुत धीरे चल ला है मगर इसके थोड़ी बहुत रफतार है आपको देख सकते हैं कि अधर देखते हैं कि इधर क्या है और यह कुछ ऐसा सीन है और यहां से यह इसको चलाया जा रहा है और यहां पर नल भी है यह इसमें सिर्या गंगाजी का पानी आता होगा यह कुछ बहुत यूनीक चीज़ है और लंच का यह रिखिए किचन है इसमें खाना होगा भी बनता है काफी कूल है यहां पर छोड़ा से किचन भी एक छोड़ा से रूम भी है और अंदर यह इंजिन रूम है अब देखते हैं प्रयास करते हैं अंदर जाने का क्या कुछ सीन है कैसे चलता है तो चलिए हम थोड़ा से परमिशन लेके अब अंदर भी जा रहे हैं और देखते है अंदर का कैसा सीन है तो यह अंदर आप देख सकते हैं अब देखिया अंदर से कैसा आई है लंच और आप काफी खतरनाग है यह इंजन का पोर्शन है अब अब आप उपर की तरफ शलते हैं अब आपको लंच में जाने का नहीं दिलेगा और आपको अमेशा पर्मिशन निंचे जाने का नहीं दिलेगा ऑब अब का आपको अब है बहुत बीम लगए लगए और बहुत एकोच अच्छा एक्स्परियस हैं और यहाँ पेस्टाब बढार मस्तिम है कोई टेंशन नहीं है किसे कर दो दादह को सब कुल भी लेता हैं आजाए यहाँ पर खाना पिना सब कुछ है तो यहाँ एक पहलता सब क्ष्थनिक मेंग हैं अब नुद्ण का अच्छे हैं कल्कटा के लोग तो खुछ मेजाज होते ही और जादा आईरम मस्तिम है और यह देखिये चपपागल यह शहाद बंद है ऐसा गभी देखे है आपने यह दो देखे हैं जो दिस वाज़ तूर अप इंजन रूम जहां से इसको चंड्रोल किया जाता है पोलकाता एक ऐसा सी किया जहां पर आप हर की एक्स्प्लोर कर सकते बहुत अच्छे से और आप देख सकते हैं वह द्यादा मर्शली मारा गया रहे क्या वह वह इस बालू नीची इसमें है वालू लाल बालू है यहां अब जो दूर नाव पर देख सकते हैं वह साधा बालू है बालू का निकाला जा रहा है अब इसका तो मैं वीडियो बना नहीं सकता और आम वहां से चले दे और देखते हैं कहां पहुंचे हैं तो यह कुछ यह कुछ सीन था यहां का और यह क्रिव कैबिन है ऐसा कुछ नजारा है अंदर से अंदर बिस्तर भी लगए है एक दो पुरा चार-पांच लोड़ों के सोने के लिए ब्यवस्ता दी गई है पुरा इसमें कि दोड़ी काटो लगुस्तों मेरे पीछे आप देख सकते हैं यह बेलूर मठ है रामकृष्ण जी ने इसकी स्थापना की थी और यहां पर हम विजिट करना ही आ रहे है स्वामी रामकृष्ण के वोसिस से थे स्वामी विवेकाना जी यहां पर देश विदेश से बहुत लो रहा अंदर तो और यह हमारा था लच का सवारी बहुत ही अच्छे यहां पर क्रिव मेंबर थे अंदर का भी कुछ आपने नहीं जारा देखा हो गा तो फ्रेंड्स, we have arrived to बेलूर मठ और यह था हमारा छोटा सा फेरी राइड आपने इंजॉइ किया होगा यह राइड और अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजेगा और इसी तरह के ट्रेवल रिलेटेड वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा तो चलिया आप से मिलते हैं अब बेलूर मठ में और जय हिन् खो जय देगार बहुतो आप से मिलते हैं